हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल pcsmaker पे। मैं Manish Arya आज फिर आप लोगों के लिए टेस्ट लेके आया हूँ फ्रेंड्स। तो आज हमारा एडुटेरिया का छियासठवां बीपीएससी बीपीएससी का वॉल्यूम वन का फ्रेंड्स आपका टेस्ट नंबर 14 है फ्रेंड्स, ठीक है। तो इससे पहले बॉक्स पूरा टेस्ट जो है वो अपलोड हो चुका है, अगर आप नहीं देखेंगे तो प्लीज़ फ्रेंड्स आप जाकर टेस्ट को जरूर दीजिएगा। और फ्रेंड्स आप लोग कमेंट नहीं करते तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा, आपका टेस्ट में आपका स्कोर कैसा हुआ फ्रेंड्स, प्लीज़ प्लीज़ थोड़ा सा कमेंट जरूर कीजिएगा। हाँ फ्रेंड्स, मैं आपको बोलता नहीं, प्लीज़ आप इसे शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। जितने भी आपका स्टडी ग्रुप है, जो जहाँ भी आपका स्टडी ग्रुप है उसमें आप प्लीज़ आप इसे शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट और बहुत ही अच्छा टेस्ट है फ्रेंड्स, ठीक है। तो आते हैं अपने आज का टेस्ट का, और आपका आज का टेस्ट का फर्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य के आहार नाल एलिमेंट्री कैनल का कौन सा प्रमुख भाग नहीं है। तो फ्रेंड्स एक का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि यकृत, जिसको हम लोग लीवर कहते हैं। तो आहार नाल मनुष्य या किसी भी कशेरुकी जंतु की आहार नाल एक लंबी कुंडलित नलिका होती है जो मुख में शुरू होती है और गुदा में समाप्त हो जाती है। आहार नाल की लंबाई लगभग जो फ्रेंड्स होती है याद रखिएगा 10 से 20 मीटर तक होती है, ठीक है। और अगर बात करें कि मनुष्य के आहार नाल के प्रमुख भाग कौन कौन है, तो मतलब सबसे पहले मुख गुहा हो गया, उसके बाद ग्रास नली हो गया, उसके बाद आमाशय हो गया, और उसके बाद क्या हो गया, आंत हो गया, ठीक है। तो ये आपका इसका है, ठीक है। अगला देखिए क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है <clears throat> सेकेंड नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका कि मेटाबॉलिक दर नियंत्रित किया जाता है, किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है। तो दो का A is the right answer, यानी कि थायराइड थायराइड द्वारा। तो फ्रेंड्स देखिएगा कि अंतःस्रावित तंत्र में थायराइड की मुख्य भूमिका उपापचय को विनियमित करना होता है, ठीक है, थायराइड ग्लैंड के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखिए थ्री नंबर कि सेक्रेटिन हार्मोन स्रावित होता है। तो सेक्रेटिन हार्मोन स्रावित कहाँ होता है फ्रेंड्स, तो थ्री का बी is right answer, यानी कि ग्रह ग्रहणी द्वारा। तो फ्रेंड्स देखिएगा कि सेक्रेटिन सेक्रेटिन एक पाचन हार्मोन है जो छोटी आंत के ऊपरी भाग की दीवार से स्रावित होता है और यह ग्रहणी में गैस्ट्रिक एसिड के स्राव और पीएच स्तर को नियंत्रित करता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा फोर नंबर है क्वेश्चन कि मानव मस्तिष्क में स्मरण क्षमता कहाँ होती है। तो चार का A is the right answer, यानी कि सेरिब्रम। तो फ्रेंड्स सेरिब्रम या प्रमस्तिष्क अग्र मस्तिष्क का एक प्रमुख भाग है जिस इसमें मनुष्य की चेतना, तर्क, स्मरण क्षमता तथा बुद्धि का भी केंद्र होता है। यह मस्तिष्क के विभिन्न भागों में सबसे बड़ा भाग है। सेरिबेलम अनुमस्तिष्क का प्रमुख भाग है। यह गति नियंत्रण, शरीर का संतुलन या ऐच्छिक पेशियों के क्रिया का नियंत्रण करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा फाइव नंबर क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से कौन एक यूकैरियोटिक जीव का उदाहरण नहीं है। तो पाँच का डी is the right answer, यानी कि जीवाणु। तो जीवाणु यूकैरियोटिक जीव का उदाहरण नहीं है, यह प्रोकैरियोटिक जीव का उदाहरण है। यूकैरियोटिक जीवों की संरचना जटिल होती है एवं उसमें केंद्र तथा विशेषकृत उपांग उपस्थित रहते हैं। अब देखिए यूकैरियोटिक जीव कौन कौन है, ईस्ट हो गया, मानव हो गया, पादप हो गया, कवक, ये यूकैरियोटिक है, प्रोकैरियोटिक हो गया जीवाणु, नील हरित शैवाल आदि। ठीक है, तो ये आप लोग याद। फ्रेंड्स सिक्स नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि शरीर की समन्वय प्रणाली है, तो सिक्स का D is the right answer हो जाएगा, यानी कि तंत्रिका और अंतःस्रावी तंत्र। तो शरीर की विभिन्न प्रक्रिया का नियंत्रण एवं समन्वय तंत्रिका तंत्र एवं अंतःस्रावी तंत्र के द्वारा किया जाता है। तंत्रिका तंत्र में मस्तिष्क, मेरुरज्जु, संवेदी अंग तथा तंत्रिकाएं होती है, जबकि अंतःस्रावी तंत्र अपना कार्य विशेष ग्रंथियों से स्रावित हार्मोन द्वारा संपादित करता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सेवन नंबर क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से किन पदार्थों के कारण जल में अस्थायी कठोरता होती है। तो फ्रेंड्स सात का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यानी कि M G into H C O three का होल ट्वाइस और friends C A into H O H C O three का होल ट्वाइस, तो यानी कि right answer option number D आपका सही हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो फ्रेंड्स देखिएगा कि जल में अस्थायी कठोरता कैल्शियम एवं मैग मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट एवं कार्बोनेट लवणों के कारण होती है, जिसे उबालकर दूर किया जा जा सकता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, एट नंबर क्वेश्चन है आपका कि सूची एक में दिए गए ईंधनों के नाम का मिलान सूची दो में उनके प्रमुख रासायनिक गुण से कीजिए और नीचे दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए। तो फ्रेंड्स सूची वन है और सूची टू है, यानी कि वाटर गैस मतलब कौन से ईंधन का नाम से संबंधित है उसको हम लोग देखते हैं। तो फ्रेंड्स एट का जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा देखिएगा, वाटर गैस जो है वह क्या हो जाएगा, तो नेचुरल, देखिए फ्रेंड्स पहले तो वाटर गैस है तो मैच वन वन आपका क्या कर रहा है कि आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि वाटर गैस जो होगा हो जाएगा वो कार्बन मोनोऑक्साइड या हाइड्रोजन। ठीक है, नेचुरल गैस क्या हो जाएगा, तो नेचुरल गैस हो जाएगा मीथेन या इथेन। ठीक है, मीथेन ये सॉरी यहाँ पे मीथेन और इथेन हो जाएगा नेचुरल गैस। ठीक है, नेचुरल गैस क्या हो जाएगा मीथेन और इथेन। आगे देखिए C N G, C N G क्या हो जाएगा ओनली मीथेन, और एल पी जी क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, तो ब्यूटेन और प्रोपेन का इसका मिश्रण है। ठीक है, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो याद रखिए मैं फिर से बोल रहा हूँ, ध्यान से रखिएगा कि तो ईंधन यहाँ पे देखिए रासायनिक वाटर गैस हो गया, वाटर गैस का राइट, वाटर गैस किससे मैच करेगा फ्रेंड्स, तो वाटर गैस कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन। नेचुरल गैस, तो नेचुरल गैस किससे करेगा, तो मीथेन, मीथेन इथेन से, और सीएनजी मीथेन से, और एलपीजी ब्यूटेन और प्रोपेन। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका ए आपका सही हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिएगा नाइन नंबर कि मानव शरीर में अधिकतम मात्रा में पाए जाने वाला तत्व है कौन है, तो फ्रेंड्स नाइन का C is the right answer हो जाएगा, यानी कि ऑक्सीजन। तो फ्रेंड्स मानव शरीर में मुख्य रूप से पाए जाने वाला तत्व निम्न में से निम्न मतलब कौन कौन है, ऑक्सीजन हो गया जिसमें परसेंटेज याद रखिएगा 65% ऑक्सीजन है, कार्बन फ्रेंड्स 18% है, और हाइड्रोजन 10% है, और नाइट्रोजन 3% है। और कैल्शियम फ्रेंड्स याद रखिएगा, कैल्शियम जो है उसका मैं परसेंटेज बता रहा हूँ, कैल्शियम 1.4 परसेंट है और फॉस्फोरस 1.1 परसेंट है। तो फ्रेंड्स आप लोग नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा टेन नंबर कि तरंग दैर्ध्य का एशियाई मात्रक क्या है? तो 10 का D is the right answer यानी कि मीटर। तो तरंग दैर्ध्य का एशियाई मात्रक क्या है? तो मीटर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा ग्यारह नंबर के क्वेश्चन है आपका कि तेज धावकों की मांसपेशियां में निम्नलिखित में से किसके संचयन से ऐंठन आ जाती है? तो ग्यारह का A is the right answer यानी कि लैक्टिक अम्ल के कारण। तो लैक्टिन लैक्टिक अम्ल मुख्यतः मांसपेशियों और लाल रक्त कोशिकाओं में पाया जाता है। शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा कम होने पर लैक्टिक अम्ल बनाता है। लैक्टिक अम्ल एक कार्बो कार्बोक्सिलिक अम्ल है जिसका जो अनुसूत्र जो है वो C three H six O three है, ठीक है। और मांसपेशियों में इसी अम्ल के एकत्रित हो जाने के कारण ही थकावट पैदा होती है। मतलब हमारे बॉडी में जो भी पेन होता है ना वो लैक्टिक अम्ल के कारण ही होता है। इसके आ जाने से हम लोग को क्या होता है, बॉडी में पेन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्व नंबर कि निम्नलिखित में से किस कोशिका अंगक से लाइसोसोम बनता है? तो फ्रेंड्स बारह का C is the right answer हो जाएगा यानी कि गोल्जी काय। तो लाइसोसोम की उत्पत्ति गोल्जी काय अथवा अंतर्द्रव्यी जालिका से होती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा थर्टीन नंबर क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है? तो तेरह का C is the right answer हो जाएगा यानी कि जल जल का जल वाष्प में परिवर्तन। तो फ्रेंड देखिएगा कि वह परिवर्तन जिसमें परिवर्तन के पश्चात पदार्थ को पुनः पूर्व अवस्था में आसानी से प्राप्त न किया जा सके उसे रासायनिक परिवर्तन कहलाता है, ठीक है फ्रेंड। अगर इनमें नया पदार्थ बनता है इसी भौतिक और रासायनिक परिवर्तन दोनों होते हैं। जैसे अगर दूध से दही बनना, शरीर से भोजन का पाचन एवं लोहे में जंग लगना रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण याद रखिएगा। जबकि जल का जलवाष्प में परिवर्तन वाष्पीकरण कहलाता है और यह भौतिक परिवर्तन के अंतर्गत आते हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टीन नंबर कि यदि कोई वस्तु वृत्ताकार पथ में घुमाई जाती है तो उस पर किया गया कार्य क्या होगा? तो फ्रेंड्स याद रखिएगा, तो हमारा फोर्टीन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? A is the right answer हो जाएगा फ्रेंड्स, यानी कि शून्य है। तो यदि कोई वस्तु वृत्ताकार पथ में घुमाई जाती है तो उस पर किया गया कार्य शून्य है, क्योंकि वृत्ताकार पथ में एक चक्कर में विस्थापन शून्य होता है। अगला क्वेश्चन है पंद्रह नंबर कि जब लघु पथ शॉर्ट सर्किट की दशा घटित होती है तो परिपथ में धारा क्या होता है? तो पंद्रह का C is the right answer यानी कि पर्याप्त रूप से बढ़ती है। तो शॉर्ट सर्किट की दशा में परिपथ में धारा बहुत बढ़ जाती है। सोलह नंबर क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स कि प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता एवं परावर्तक सतह के बीच की न्यूनतम दूरी होनी चाहिए। कितनी होनी चाहिए फ्रेंड्स? तो सिक्सटीन का C is the right answer यानी कि सत्रह मीटर। तो प्रतिध्वनि सुनने के लिए न्यूनतम दूरी सत्रह मीटर होनी चाहिए। और ध्वनि का कान पर प्रभाव जो रहता है ना फ्रेंड्स, याद रखिए ये इंपॉर्टेंट है, एक बटा दस सेकेंड तक बना रहता है, इतना ही टाइम रहता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा सेवेंटी नंबर है कि विरंजक चूर्ण और डीडीटी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो सत्रह का C is the right answer यानी कि दोनों में क्लोरीन यौगिक है, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिएगा हम क्या बता रहे हैं कि ब्लीचिंग पाउडर जो है, ब्लीचिंग पाउडर का सबसे पहले फॉर्मूला याद रखिएगा, सी ए क्या होता है, C A into O C I into C I, ठीक है ना। तो ये डी टी टी का फॉर्मूला होता है, मतलब क्या ब्लीचिंग पाउडर का ये क्या होता है फ्रेंड्स, तो ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला होता है। और डी डी टी का जो फॉर्मूला होता है थोड़ा सा उसको भी नोट डाउन आप कर लीजिएगा, ठीक है। क्या होता है कि C fourteen H nine C I fifteen, ठीक है। तो ये आपका डी डी टी का फॉर्मूला है, ठीक है ना। और दोनों में क्या होना था, दोनों में क्लोरीन है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अठारह नंबर क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से कौन सा गुण ध्वनि तरंग में विद्यमान नहीं है? तो 18 का B is the right answer यानी कि ध्रुवण। तो ध्रुवण प्रकाश तरंग में होता है, ध्वनि तरंग में नहीं होता है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका उन्नीस नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका कि उपास्थि कार्टिलेज निम्नलिखित में से किस में नहीं पाया जाता है? तो 19 का D is the right answer यानी कि मूत्राशय में। तो फ्रेंड देखिएगा कि उपास्थि मूत्राशय में नहीं पाया जाता है क्योंकि मूत्राशय में हड्डियां नहीं होता है। उपास्थि हड्डियों को आपस में जोड़ने जोड़े रखने का कार्य करता है, इसलिए यह कंठ, नाक और कान में पाया जाता है, जहां एक से अधिक हड्डियां पाई जाती है वहां पे। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसकी कोई इकाई नहीं है? तो बीस का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी यानी कि सापेक्षिक घनत्व का। तो फ्रेंड्स याद रखिएगा कि इसकी इकाई नहीं है, तो याद रखिएगा पहले तो घनत्व है, तो घनत्व का जो इकाई क्या होता है तो किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर होता है। दाब का क्या होता है, प्रेशर दाब का होता है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर या पास्कल होता है। विस्थापन का क्या होता है, तो विस्थापन का मीटर होता है, लेकिन सापे, सापेक्षिक घनत्व का कोई इकाई नहीं होता है। अगला क्वेश्चन देखिए इक्कीस नंबर कि विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है? तो फ्रेंड्स इक्कीस का B is the right answer हो जाएगा यानी कि राइबोफ्लाविन। तो विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या है, तो राइबोफ्लाविन है, ठीक है। तो याद रखिएगा फ्रेंड्स। और यहाँ पे देखिए अब है यहाँ पे एस्कॉर्बिक एसिड, तो एस्कॉर्बिक एसिड विटामिन सी। अब देखिए यहाँ पे रेटिनॉल है तो रेटिनॉल विटामिन ए, और थायमीन है तो थायमीन क्या होगा, तो विटामिन बी वन हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा लौह अयस्क है? तो बाईस का C is the right answer यानी कि सिडराइट। तो फ्रेंड्स याद रखिएगा कि जो डोलोमाइट एक निर्जल कार्बोनेट खनिज है, ठीक है, जो कैल्शियम मैग्नीशियम कार्बोनेट से बना होता है। तो सिड्राइट क्या है आपका? लौह अयस्क, एक लौह अयस्क है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 23 नंबर है कि केलामाइन डैश का एक अयस्क है। तो 23 का D is the right answer यानी कि जस्ता का। तो कैलामाइन जस्ते का अयस्क है, Z N C O three, Z N C O three जस्ता का रासायनिक सूत्र। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सूत्र है इसका 24 है कि वह तत्व जो रक्त में नहीं पाया जाता है। तो 24 का C is the right answer यानी कि तांबा। तो तांबा रक्त में नहीं पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स 25 नंबर क्वेश्चन है आपका कि पौधे में किस हिस्से से हल्दी प्राप्त की जाती है जो आमतौर पर रंग और एंटीसेप्टिक के रूप में इस्तेमाल की जाती है। तो फ्रेंड्स 25 का D is the right answer यानी कि तना। तो पौधे के तने से हल्दी प्राप्त की जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 26 नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा फिलिप्स वक्र द्वारा दर्शाया जाता है। तो 26 का B is the right answer यानी कि मुद्रास्फीति के दर और बेरोजगारी की दर के बीच विपरीत संबंध। तो फ्रेंड्स देखिएगा कि फिलिप्स फिलिप्स कर्व मुद्रास्फीति की दर और बेरोजगारी की दर के बीच विपरीत संबंध को दर्शाता है। अगला क्वेश्चन है 27 नंबर कि मानव विकास सूचकांक में शामिल है साक्षरता दर, जन्म के समय, जीवन प्रत्याशा और क्या। तो 27 का D is the right answer यानी कि अमेरिकी डॉलर में प्रति व्यक्ति राष्ट्रीय आय। तो मानव विकास सूचकांक की गणना निम्न के आधार पर की जाती है, जन्म के समय जीवन प्रत्याशा, साक्षरता दर और प्रति व्यक्ति आय, ठीक है। तो ये आपका right answer option number D आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा 28 नंबर कि भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा बैंक दर कम करने की की ओर जाता है। तो 28 का A is the right answer यानी कि बाजार में अधिक तरलता, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 29 नंबर क्वेश्चन है आपका फ्रेंड्स, देखिएगा कि निम्नलिखित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो फ्रेंड्स देखिए इस पर विचार करना है आपको, देखना है 29 का आंसर क्या होगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है, फर्स्ट है कि रेपो रेट वह दर है जिस पर आरबीआई कमर्शियल बैंकों को छोटी अवधि के लिए पैसा उधार देती है। सेकेंड है कि रिवर्स रेपो दर वह है जो आरबीआई अल्पकालिक जमा पर वाणिज्यिक बैंकों को भुगतान करता है। रेपो का उपयोग अर्थव्यवस्था में तरलता कम करने के लिए किया जाता है, जबकि रिवर्स रेपो का उपयोग अर्थव्यवस्था में तरलता बढ़ाने के लिए किया जाता है। तो right answer option number C हो जाएगा, यानी कि केवल आपका थ्री आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। बाकी सब आपका ऑप्शन क्या है, तो वो गलत ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, थर्टी नंबर क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सरकार द्वारा पूंजीगत भुगतान का उदाहरण है? तो तीस का बीस द राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि देखिएगा फ्रेंड्स मतलब क्या हो जाएगा कि ऋण पुनः भुगतान और रक्षा प्रौद्योगिकी की खरीदी। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका फ्रेंड्स क्या हो जाएगा, देखिएगा राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा, यानी कि एक और तीन। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिएगा कि अगर हम बात करते हैं कि कथन एक और तीन सही है, पूंजी भुगतान प्रकृति में गैर आवर्ती है, आवृत्ति है और एक वर्ष से अधिक का निर्भरता रखता है। एक बार चुकाया गया ऋण भविष्य के लिए कोई ब्याज लागत नहीं देगा। रक्षा उद्देश्यों के लिए हासिल की गई प्रौद्योगिकी राष्ट्रीय सुरक्षा को कई वर्षों तक बढ़ाएगी। इस प्रकार दोनों भुगतान में एक वर्ष से अधिक का निहितार्थ है, इसलिए दोनों पूंजी भुगतान की श्रेणी में आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, थर्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है आपका कि घाटे के वित्त पोषण के कारण अर्थव्यवस्था में निम्नलिखित में से कौन सा विकास हो सकता है? तो फ्रेंड्स इकतीस का राइट आंसर हो जाएगा मुद्रास्फीति में वृद्धि, वृद्धि, सरकारी कर्ज में वृद्धि और फ्रेंड्स धन की आपूर्ति में वृद्धि। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, यानी कि एक दो तीन आपका सही हो जाएगा। चालू खाता, चालू खाता घाटे में सुधार ये आपका नहीं होगा। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स जो आपका जो ऑप्शन नंबर फोर वो क्या है आपका गलत, मतलब कि जो फोर्थ नंबर है वो गलत है। क्यों गलत है देखिएगा कि सरकार के चालू खाते के घाटे पर घाटे को वित्त पोषण का कोई सीधा प्रभाव नहीं होता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है आपका कि संसद में केंद्रीय बजट की तैयारी और प्रस्तुति के लिए निम्नलिखित में से कौन सा जिम्मेदार है? तो थर्टी टू का बीस द राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि आर्थिक मामलों के विभाग। तो वित्त मंत्रालय में आर्थिक मामलों के विभाग का बजट प्रभाव बजट निर्माण के लिए जिम्मेदार नोडल निकाय है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है आपका कि आर्थिक विकास के लिए मुद्रास्फीति की कम दर को आवश्यक माना जाता है, क्यों? तो तैंतीस का इज़ द राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि यह अर्थव्यवस्था में आपूर्ति को बढ़ावा देने के लिए एक प्रोत्साहन के रूप में कार्य करता है। तो आर्थिक विकास के लिए मुद्रास्फीति की कम दर को आवश्यक माना जाता है क्योंकि यह आपूर्तिकर्ताओं को उत्पादन बढ़ाने के लिए एक प्रोत्साहन प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है आपका कि आईसीडीएस बच्चों के कल्याण के लिए महत्वपूर्ण सामाजिक कल्याण कार्यक्रमों में से एक है। आईसीडीएस के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो फ्रेंड्स देखिएगा थर्टी फोर का इसका राइट आंसर क्या होगा उसको देखते हैं हम लोग। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या होगा कि यह अन्य सेवाओं के साथ साथ छः साल तक के बच्चों के लाभ के लिए पूर्व प्राथमिक शिक्षा और पूर्ण पोषण का प्रावधान करता है। और फ्रेंड्स देखिएगा और यह ग्रामीण और शहरी दोनों तरह की गरीबी रेखा से नीचे के परिवारों के बच्चों पर लागू है। तो फ्रेंड्स 34 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एक और दो आपका दोनों आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, 34 35 नंबर क्वेश्चन है आपका कि भारत में नाबार्ड पुनर्वित्त प्रदान नहीं करता है। तो 35 का C is the right answer हो जाएगा, यानी कि निर्यात आयात बैंक। तो फ्रेंड्स देखिएगा कि नाबार्ड नाबार्ड जो है वो उत्पादन, विपणन और खरीद गतिविधियों के लिए सहकारी बैंकों और क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों को 12 महीने से कम या निश्चित अवधि के लिए पुनर्वित्त या ऋण प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है आपका कि एक खुली अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था है जिसमें जिसमें क्या होता है। तो थर्टी सिक्स का डी आंसर यानी कि निर्यात के साथ साथ आयात में भी होता है। तो फ्रेंड्स एक खुली अर्थव्यवस्था अन्य देशों के साथ व्यापार करती है, अन्य देशों के साथ उचित मात्रा में निर्यात और आयात इस प्रकार की अर्थव्यवस्था की विशेषता होती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से किस अधिनियम के अंतर्गत कंपनी के कर्मचारियों को निजी व्यापार करने पर प्रतिबंध लगा दिया गया। तो सैंतीस का A is the right answer यानी कि रेगुलेटिंग एक्ट 1773। तो फ्रेंड्स 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत कंपनी के कर्मचारियों को व्यापार करने और भारतीय लोगों से उपहार व रिश्वत लेने लेना प्रतिबंधित कर दिया गया। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स कि संविधान सभा की अंतिम बैठक निम्न में से कब हुई। तो कब हुई? तो थर्टी एट का बीस द राइट आंसर यानी कि चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। तो चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को संविधान सभा की अंतिम बैठक हुई। इसके बाद सभा के छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हुए आम चुनावों के बाद बनने वाली नई संसद के निर्माण तक भारत की अंतरिम संसद के रूप में काम किया है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि संविधान के किस भाग में सहकारी समितियों का उपबंध किया गया है। तो थर्टी नाइन का C is the right answer के भाग नौ के ख में। तो फ्रेंड्स देखिएगा कि संविधान के भाग नौ के ख में सहकारी समितियों का उपबंध किया गया है। फोर्टी नंबर क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स कि संविधान के किस अनुच्छेद में अखिल भारतीय सेवाओं का सम उपबंध किया गया है। तो 40 का C is the right answer यानी कि अनुच्छेद 312। तो संविधान के अनुच्छेद 312 में अखिल भारतीय सेवाओं के बारे में उपबंध किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, इकतालीस नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में एकल नागरिकता का प्रावधान निम्न में से किस देश के संविधान से लिया गया है। तो इकतालीस का A is the right answer यानी कि ब्रिटेन का संविधान। तो एकल नागरिकता का प्रावधान भारतीय संविधान में ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, 42 नंबर है कि यह सिद्धांत कि स्वतंत्र भारत के लिए नए संविधान को तैयार करना मुख्यतः यद्यपि अकेले नहीं, खुद यानी कि स्वयं भारतीयों की जिम्मेवारी होनी चाहिए, पहली बार निम्नलिखित में से किस एक में स्वीकार किया गया था? तो 42 का B is the right answer यानी कि वायसराय लिनलिथगो का अगस्त प्रस्ताव। तो फ्रेंड्स कि भारत के वायसराय लॉर्ड लिंथ लॉर्ड लिनलिथगो ने 8 अगस्त 1940 को सामने को शिमला में एक वक्तव्य जारी किया जो अगस्त प्रस्ताव के नाम से जाना जाता है। कब जारी किया? तो याद रखिएगा 8 अगस्त 1940 को, 1940 को। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिएगा 43 नंबर क्वेश्चन है क्या कि लोकसभा में कितनी सीटें अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के प्रतिनिधियों के लिए आरक्षित है? तो 43 का A is the right answer हो जाएगा यानी कि 131। तो फ्रेंड्स देखिएगा कि लोकसभा में अनुसूचित जाति और जनजातियों के लिए 131 सीटें आरक्षित हैं। लोकसभा की 545 सीटों में से चौरासी सीटें यानी कि 84 सीटें अनुसूचित जाति और 47 सीटें अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 44 नंबर कि राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली निजी क्षेत्र के अंतर्गत एनपीएस से जुड़ने की अधिकतम आयु निम्नलिखित में से कौन सी है? तो 44 का C is the right answer यानी कि पैंसठ वर्ष। तो निजी क्षेत्र के अंतर्गत राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली एनपीएस में शामिल होने के लिए अधिकतम आयु सीमा जो पहले 60 वर्ष थी को उसे बढ़ाकर पैंसठ वर्ष कर दिया गया। पहले कितना वर्ष थे? तो 60 वर्ष। अगला क्वेश्चन है आपका 45 नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सा एक पंचशील का सिद्धांत नहीं था? तो 45 का C is the right answer यानी कि नाभिकीय निवारण यानी कि परमाणु प्रतिरोध। तो फ्रेंड्स देखिएगा कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। मतलब क्या, नाभिकीय निवारण परमाणु प्रतिरोध एक पंचशील का सिद्धांत नहीं है। ठीक है, अगर हम बात करते हैं कि चीन और भारत दोनों देशों के बीच नई दिल्ली में 29 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को एक समझौता हुआ जो कि पंचशील समझौता के नाम से जाना जाता है। तो ये समझौता कब हुआ? तो याद रखिएगा 29 अप्रैल 1954 यानी कि उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। कोई एक समझौता हुआ जो कि पंचशील समझौता के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखिएगा 46 नंबर कि निम्न में से भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम राष्ट्रपति शासन का प्रयोग किया गया? तो 46 का C is the right answer यानी कि पंजाब में। तो सर्वप्रथम राष्ट्रपति शासन का प्रयोग पंजाब में किया गया तो कब? याद रखिएगा 1951 में यानी कि उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में किया गया। अगला क्वेश्चन है सैंतालीस नंबर की संविधान सभा के उपाध्यक्ष थे कौन थे? तो सैंतालीस का B is the right answer doctor H C Mukherjee. तो संविधान सभा के जो फ्रेंड देखिएगा संविधान सभा के अध्यक्ष कौन है? तो याद रखिएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संविधान सभा के उपाध्यक्ष कौन है? तो डॉक्टर एच सी मुखर्जी। ठीक है, और संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन है? तो सच्चिदानंद सिन्हा जी अस्थायी सदस्य हैं।
अगला क्वेश्चन है 48 नंबर कि केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषदों में सदस्यों को अनुरूप प्रश्न पूछने का अधिकार किस अधिनियम के माध्यम से मिला? तो 48 का फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि भारत परिषद अधिनियम 1909। तो 1909 के भारत परिषद अधिनियम के माध्यम से केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषदों में सदस्यों को अनुपूरक प्रश्न पूछने का अधिकार मिला। अगला क्वेश्चन है 49 नंबर कि ब्रिटिश भारत में कानून निर्माण की प्रक्रिया में भारतीय प्रतिनिधियों को शामिल करने की शुरुआत निम्न में से किस अधिनियम द्वारा हुई? तो उनचास का बी is the right answer, यानी कि भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ। तो फ्रेंड्स देखिएगा कि भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ द्वारा कानून बनाने की प्रक्रिया में भारतीय प्रतिनिधियों को शामिल करने की शुरुआत हुई। अगला क्वेश्चन है पचास नंबर की एक सौ आठवां विज्ञान कांग्रेस का आयोजन वर्ष 2021 में कहाँ किया जाएगा? तो पचास का C is the right answer, यानी कि पुणे में किया जाएगा। तो एक सौ आठवां विज्ञान कांग्रेस का आयोजन पुणे में किया जाएगा। इससे पूर्व वर्ष 2020 में एक सौ एक सौ सातवें विज्ञान कांग्रेस का आयोजन बेंगलुरु में किया गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है एक सौ सॉरी इक्यावन नंबर क्वेश्चन है क्या कि निम्न कथनों में कौन सा कथन सही नहीं है? तो कौन सा कथन सही नहीं है फ्रेंड्स? तो इक्यावन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, यानी कि संयुक्त बैठक की कार्यवाही लोकसभा की प्रक्रिया नियमों के अनुसार संचालित होता है। तो फ्रेंड्स देखिए ये आपका गलत है, ठीक है, क्योंकि कि संसद संसद के संयुक्त अधिवेशन राष्ट्रपति बुलाता है और संयुक्त बैठक की अध्यक्षता लोकसभा स्पीकर करता है। संयुक्त बैठक की कार्यवाही लोकसभा के प्रक्रिया नियमों के अनुसार संचालित होता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 52 नंबर क्वेश्चन है आपका कि केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा हाल ही में किस हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा घोषित करने का निर्णय लिया गया है? तो बावन का D is the right answer, यानी कि कुशीनगर। तो फ्रेंड्स देखिएगा कि उत्तर प्रदेश स्थित कुशीनगर हवाई अड्डे के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा घोषित करने का निर्णय लिया गया है। अगला क्वेश्चन है तिरपन नंबर कि 20 जून को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा गरीब कल्याण रोजगार अभियान की शुरुआत कहाँ से की गई? तो तिरपन का बीस द राइट आंसर, यानी कि बिहार से। तो बिहार के खगड़िया जिले से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गरीब कल्याण रोजगार अभियान की शुरुआत की। इसका उद्देश्य है कि देश भर में के गरीब प्र, प्रवासी श्रमिकों को आजीविका आजीविका प्रदान करना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स आपका नेक्स्ट है फिफ्टी फोर नंबर क्वेश्चन कि चौदह जून चौदह जून 2020 को मनाए गए विश्व रक्तदाता दिवस का थीम क्या है? तो चौवन का C is the right answer, यानी कि save blood saves lives lives. ठीक है, तो फ्रेंड देखिएगा कि यहाँ पे जो 54 का जो right answer option number C हो जाएगा, मतलब क्या कि 14 जून 2020 को मनाया गया विश्व रक्तदाता दिवस की थीम है सेव ब्लड सेव्स लिव्स। ठीक है, इसका थीम है लिव्स। अगला क्वेश्चन देखिएगा 55 नंबर क्वेश्चन है, क्या हाल ही में पृथ्वी के सबसे गहरे बिंदु चैलेंजर डीप में पहुंचने वाली कैथी सुलिवन दुनिया की पहली महिला बन गई है, वे किस देश से संबंधित है? तो फ्रेंड्स देखिएगा 55 का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, यानी कि अमेरिका। ठीक है फ्रेंड्स, क्या हो जाएगा? तो right answer option number B यानी कि अमेरिका। तो अमेरिक अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री और समुद्र विज्ञानी कैथी सुलिवन चैलेंजर डीप में पहुंचने वाली विश्व की पहली महिला बन गई है। चैलेंजर डीप प्रशांत महासागर के मरियाना ट्रेंच में स्थित है, जो समुद्र तल से 10,902 मीटर गहरा है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा 56 नंबर क्वेश्चन है, क्या खोलोगोंचू पनबिजली परियोजना किन दो देशों से संबंधित है? खोलोगोंचू। तो फ्रेंड्स देखिएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि भारत और भूटान। तो 29 जून को भारत तथा भूटान के बीच खोलोगोंचू पनबिजली परियोजना के निर्माण को लेकर हस्ताक्षर हुए। यह परियोजना भूटान के खोलोगोंचू नदी पर स्थित होगी। ठीक है, फिफ्टी फिफ्टी सेवन नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि वर्तमान में मेघालय के राज्यपाल कौन है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो वर्तमान में मेघालय के जो राज्यपाल है वो सत्यपाल मलिक है और इससे पहले जो राज्य राज्यपाल थे वो तथागत रॉय थे। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये आप लोग याद रखिए। लेकिन अभी वर्तमान में कौन बने हैं? तो वर्तमान में मेघालय के जो राज्यपाल है सत्यपाल मलिक बने हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा 58 नंबर क्वेश्चन है आपका फ्रेंड्स, क्या कि वॉइस ऑफ डिसेंट। ठीक है, वॉइस वॉइस ऑफ डिसेंट यहाँ पे लिखा वॉइसेज लिखा हुआ है, यहाँ पे इसका वॉइस ऑफ डिसेंट पुस्तक के लेखक या लेखिका कौन है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यानी कि रोमिला थापर। तो फ्रेंड्स वॉइस ऑफ डिसेंट पुस्तक रोमिला थापर के द्वारा लिखी गई है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा 59 नंबर क्वेश्चन है आपका कि अगस्त 2020 में अलेक्जेंडर लुका लुकाशेंको बेलारूस के राष्ट्रपति के रूप में पुनर्निर्वाचित हुए हैं, यह उनका कौन सा कार्यकाल है? तो 59 का D is the right answer यानी कि छठा। तो अगस्त 2020 में अलेक्जेंडर लुकाशेंको लगातार छठे कार्यकाल के लिए बेलारूस के राष्ट्रपति पुनर्निर्वाचित चुने गए हैं। अगला क्वेश्चन है 60 नंबर कि जनवरी 2020 में किस कंपनी ने 2030 तक कार्बन नेगेटिव होने का की घोषणा की है? तो 60 का C is the right answer हो जाएगा यानी कि माइक्रोसॉफ्ट। तो फ्रेंड्स याद रखिए कि अमेरिकी कंपनी माइक्रोसॉफ्ट ने घोषणा की है कि 2030 तक वह कार्बन नेगेटिव हो जाएगा। जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए कंपनी ने कहा है कि वह अपने सभी कार्बन उत्सर्जन प्रोडक्ट को 2030 तक खत्म कर देगा।
इकसठ नंबर क्वेश्चन है आपका कि किस राज्य सरकार ने राज्य के वनवासियों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए इंदिरा वन इंदिरा वन मितान योजना की शुरुआत की है? तो इकसठ का बीस राइट आंसर की छत्तीसगढ़। तो अगस्त 2020 में छत्तीसगढ़ सरकार ने राज्य के वनवासियों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए इंदिरा वन मितान योजना की शुरुआत की है। अगला क्वेश्चन देखिएगा बासठ नंबर कि ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2020 में भारत का स्थान रहा है। तो बासठ का D is the right answer नहीं एक सौ बारह। तो तो फ्रेंड्स क्या विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2020 में भारत का 112वां स्थान प्राप्त हुआ है। उसमें टॉप पे आइसलैंड को मिला है, आइसलैंड, ठीक है। टॉप पे कौन है? तो आइसलैंड है, आइसलैंड। अगला क्वेश्चन देखिएगा 63 नंबर कि हाल ही में किस राज्य के प्रसिद्ध रुमाल को जीआई टैग प्रदान किया गया? तो 63 का D is the right answer यानी कि तेलंगाना। तो तेलंगाना के प्रसिद्ध तेलिया रुमाल को जीआई टैग प्रदान किया गया, ठीक है। तो याद रखिएगा तेलिया। अगला क्वेश्चन है आपका चौंसठ नंबर कि प्रकाश पोर्टल किस मंत्रालय द्वारा जारी किया गया? तो चौंसठ का C is the right answer हो जाएगा यानी कि ऊर्जा एवं कोयला मंत्रालय। तो ऊर्जा एवं कोयला मंत्रालय ने बिजली संयंत्रों के लिए कोयले की आपूर्ति सुनिश्चित करने हेतु प्रकाश पोर्टल की शुरुआत की है। 65 नंबर क्वेश्चन है कि फ्रांस के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो पैंसठ का D is the right answer हो जाएगा यानी कि जेन कैस्टेक्स। तो जेन कैस्टेक्स फ्रांस के नए प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं। इमैनुअल मैक्रोन फ्रांस के राष्ट्रपति हैं, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा छियासठ नंबर है कि हाल ही में किस देश ने अपनी उन्नत मिसाइल रक्षा प्रणाली एरो टू का सफल परीक्षण किया है? तो छियासठ का A is the right answer यानी कि इसराइल। तो अगस्त 2020 में इसराइल ने अपनी उन्नत मिसाइल रक्षा प्रणाली एरो टू बैलिस्टिक्स मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। अगला क्वेश्चन है आपका सड़सठ नंबर कि जनवरी 2020 में जारी ग्रीन पीस इंडेक्स रिपोर्ट के अनुसार भारत का सबसे कम प्रदूषित शहर कौन सा है? तो सड़सठ का D is the right answer हो जाएगा यानी कि लुंगलेई। तो ग्रीन पीस इंडिया रिपोर्ट के अनुसार मिजोरम मिजोरम का लुंगलेई शहर भारत का सबसे कम प्रदूषित शहर है, जबकि झारखंड स्थित झरिया सबसे अधिक प्रदूषित शहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 68 नंबर की All England Open badminton championship 2020 पुरुष एकल के विजेता कौन है? तो अड़सठ का D is the right answer हो जाएगा यानी कि विक्टर एक्सलेशन एक्सेल्सन, ठीक है। तो फ्रेंड देखिएगा कि ऑल इंग्लैंड ओपन बैडमिंटन 2020 के पुरुष एकल में विजेता डेनमार्क के विक्टर एक्सेलसन एक्सेलेशन है। उन्होंने ताइवान के चाओ टियन चेन को हराकर यह खिताब जीता है। तो इसका right answer option number D हो जाएगा, यानी कि विक्टर एक्सेलेशन। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा 69 नंबर की वधावन पोर्ट हाल ही में चर्चा में रहा, यह किस राज्य में स्थित है? तो 69 का A is the right answer, यानी कि महाराष्ट्र में स्थित है। तो फ्रेंड्स देखिए केंद्रीय मंत्री केंद्रीय मंत्रिमंडल ने महाराष्ट्र में वधावन में एक प्रमुख पतन को स्थापित करने हेतु सैद्धांतिक अनुमति प्रदान की है। वर्तमान में भारत के कुल 12 प्रमुख पतन हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा 70 नंबर क्वेश्चन है कि जनवरी 2020 में आयोजित रायसीना डायलॉग के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो 70 का E is the right answer हो जाएगा फ्रेंड्स, मतलब क्या कि इसका आयोजन नई दिल्ली में किया गया है, ये सही है। इसकी शुरुआत वर्ष 2016 में की गई, ये सही है। यह भू राजनीतिक और भू आर्थिक मुद्दे पर चर्चा करने हेतु वार्षिक सम्मेलन है, ये सही है। इस वर्ष सम्मेलन में 12 देशों के विदेश मंत्रियों ने भाग लिया फ्रेंड्स, तो ये भी सही है। तो 70 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा 71 नंबर क्वेश्चन है क्या कि हाल ही में आईएमएफ के 190 सदस्य के रूप में कौन सा देश शामिल हुआ है? तो एक सौ इकहत्तर सॉरी फ्रेंड्स इकहत्तर का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि अंडोरा। तो अंडोरा 16 अक्टूबर 2020 को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड में 190 सदस्य के रूप में शामिल हो गया है। बहत्तर नंबर क्वेश्चन है क्या कि उच्चतम न्यायालय ने किस अफ्रीकी देश से भारत में अफ्रीकी चीते को लाने हेतु केंद्र सरकार को अनुमति प्रदान की है? तो फ्रेंड्स बहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि नामीबिया। तो उच्चतम न्यायालय ने नामी नामीबिया से भारत में चीते को लाने हेतु केंद्र सरकार को मंजूरी प्रदान की है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 73 नंबर है कि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना को लागू करने के लिए किस जिले ने शीर्ष तीस जिलों की सूची में टॉप में है? तो तिहत्तर का ए इज द राइट आंसर, यानी कि मंडी। तो केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय ने प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना को लागू करने के लिए देश के शीर्ष तीस जिलों की सूची घोषित की गई है। हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले ने प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना कार्यक्रम के सफल कार्यान्वयन के लिए सूची में शीर्ष स्थान हासिल किया है। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी फोर नंबर कि हाल ही में केशवानंद भारती का निधन हो गया, उनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो चौहत्तर का बीस द राइट आंसर यानी कि आध्यात्मिक नेता। तो केशवानंद भारतीय केरल के कासरगोड में एडनीर मठ के प्रमुख थे। केशवानंद भारती संविधान भारतीय संविधान के मूल संरचना सिद्धांत का निर्धारण करने वाले केस के प्रमुख याचिकाकर्ता थे। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी फाइव नंबर कि भारत में सर्वप्रथम ई लोक अदालत कहाँ शुरू की गई? तो पचहत्तर का ए is the right answer कि छत्तीसगढ़ में। तो भारत में सबसे पहले जुलाई 2020 में छत्तीसगढ़ राज्य में ई लोक अदालत की शुरुआत की गई। अगला क्वेश्चन देखिएगा सेवेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि पद्म पुरस्कार 2020 के संबंध में निम्नलिखित से कौन सा कथन गलत है? तो छिहत्तर का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ई, यानी कि इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो पद्मश्री पुरस्कार 118, याद रखिएगा 141 नहीं 118 व्यक्तियों तथा पद्म भूषण पुरस्कार 16 व्यक्तियों को दिया गया है। मैरी कम को पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इस प्रकार कथन सी और डी क्या है आपका गलत है। मतलब क्या, जो पद्मश्री पुरस्कार 16 व्यक्तियों को प्रदान किया गया ये फ्रेंड्स क्या है, ये गलत है। और मैरी कॉम को पद्म भूषण पुरस्कार दिया गया ये क्या है, तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स मैरी कॉम को पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया, ठीक है। तो पद्म भूषण नहीं पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया, तो ये आपका गलत है, बाकी आपका दोनों ऑप्शन सही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा सेवेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से किस क्षेत्र में खनिजों के लिए भौतिकी में नोबेल पुरस्कार 2020 के रोजगार पेनरोज रैनहार्ड रेनहार्ड जेंजेल और एंड्रिया घेज को संयुक्त रूप से दिया गया? तो सतहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो फ्रेंड्स देखिएगा कि भौतिक विज्ञान 2020 में नोबेल पुरस्कार रोजर पेनरोज को उनकी खोज ब्लैक होल का गठन सापेक्षता के सामान्य सिद्धांत का एक मजबूत पूर्वानुमान है के लिए प्रस्तुत किया गया है। रेनहार्ड जेन रेनहार्ड जेंजेल और एंड्रिया गेज को संयुक्त रूप से हमारी आकाशगंगा के केंद्र में एक सुपरमासिव कॉम्पैक्ट ऑब्जेक्ट की खोज के लिए भौतिक में नोबेल पुरस्कार 2020 दिया गया। अगला क्वेश्चन देखिएगा 78 नंबर की, किस देश ने अमेरिकी कंपनी एप्पल पर प्रतिस्पर्धा विरोध व्यापार के लिए एक दशमलव एक बिलियन यूरो का जुर्माना लगाया है? तो 78 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि फ्रांस ने। तो मार्च 2020 में फ्रांस ने अमेरिकी कंपनी एप्पल पर प्रतिस्पर्धा विरोधी व्यवहार के लिए एक 1.1 बिलियन यूरो का जुर्माना लगाया है।
अगला क्वेश्चन है 79 नंबर कि इसरो ने अंतरिक्ष यात्रियों के प्रशिक्षण हेतु मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र की स्थापना कहाँ करने की घोषणा की है? तो 79 का A is the right answer यानी कि कर्नाटक में। तो कर्नाटक के चेल चेल्लेकेर में इसरो ने मानव अंतरिक्ष केंद्र की स्थापना करने की घोषणा की है। इसके निर्माण के पश्चात अंतरिक्ष यात्रियों को प्रशिक्षण हेतु किसी और देश पर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है 80 नंबर कि जून 2020 में पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग ने किस नदी में 500 साल पुराने मंदिर की खोज की है? तो 80 का C is the right answer यानी कि महानदी। तो पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग ने महानदी में डूबे 500 साल पुराने मंदिर की खोज की है। महानदी छत्तीसगढ़ तथा उड़ीसा राज्य से होकर बहती है। अगला क्वेश्चन है 81 नंबर की भारतीय समुद्र तट की माप है क्या है? तो 81 का C is the right answer हो जाएगा यानी कि सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर। तो भारत के स्थलीय सीमा की लंबाई पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है तथा समुद्री तट की कुल लंबाई सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 82 नंबर क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से किस राज्य से होकर भारतीय मानक समय रेखा गुजरती है? तो 82 का A is the right answer यानी कि मध्य प्रदेश। तो भारत की मानक समय रेखा पांच राज्यों से होकर गुजरती है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। अगला क्वेश्चन देखिएगा 83 नंबर है क्या कि निम्नलिखित समूहों में कौन सा पूर्व से पश्चिम की ओर पहाड़ियों का सही क्रम है? तो तिरासी का D is the right answer यानी कि मिसमी, अबोर और मिरी। तो फ्रेंड्स देखिएगा कि पूर्व से पश्चिम की ओर पहाड़ियों का सही क्रम है मिसमी, अबोर और मिरी। ये तीनों पहाड़ियाँ अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए 84 नंबर की पालघाट दर्रा किन दो राज्यों के बीच स्थित है? तो चौरासी का C is the right answer यानी कि केरल और तमिलनाडु। तो फ्रेंड्स कि पालघाट दर्रा नीलगिरी और अन्नामलई पहाड़ियों के बीच स्थित है। यह दर्रा केरल और तमिलनाडु को जोड़ता है। अगला क्वेश्चन 85 नंबर की तमिल निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान एवं राज्य सही सुमेलित नहीं है? तो 85 का C is the right answer यानी कि हेमिस जो है वो जम्मू कश्मीर, ये आपका मैच नहीं कर रहा है। भारत में कुल 105 नेशनल पार्क है और 105वां राष्ट्रीय उद्यान कूनो में है जो मध्य प्रदेश में स्थित है। और हेमिस राष्ट्रीय उद्यान जो है लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है। याद रखें जम्मू कश्मीर नहीं लद्दाख में स्थित है। कूनो मध्य प्रदेश, नोकरेक झील, नोकरेक रिज मेघालय और मरीन गुजरात। ये आपका right answer option number C आपका सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है आपका 86 नंबर कि सदाबहार क्रांति का संबंध किससे है? तो छियासी का D is the right answer है द्वितीय हरित क्रांति से। तो सदाबहार क्रांति का संबंध द्वितीय हरित क्रांति से है। इससे प्रमुख अंग जैविक कृषि, आधुनिक सिंचाई, मृदा स्वास्थ्य उन्नयन इत्यादि है। अगला क्वेश्चन एक सौ एट्टी सेवन नंबर कि निम्न में से कौन सा मैंग्रोव वनस्पति स्थल तमिलनाडु में स्थित नहीं है? तो सत्तासी का D is the right answer यानी कि कुंडापुर। तो तमिलनाडु में स्थित मैंग्रोव वनस्पति स्थल है पिछावरम, मुथुपेट, रामनद, काजुवेली आदि। कुंडापुर मैनग्रोव वनस्पति स्थल कर्नाटक में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 88 नंबर कि निम्नलिखित में से कौन खरीफ फसल नहीं है? तो अट्ठासी का A is the right answer यानी कि सरसों। तो खरीफ की प्रमुख फसलें में चावल, सोरघम, मोती बाजार, मक्का, कपास, गन्ना, सोयाबीन और मूंगफली शामिल है। और रबी फसलों में गेहूं, जौ, चना, लिनसीड, रेपसीड और सरसों है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 89 नंबर कि हाल ही में समय में चर्चा में रहा स्पैट स्प्रैटली द्वीप किस सागर में स्थित है? तो 89 का D is the right answer यानी कि दक्षिण चीन सागर में। तो स्प्रैटली द्वीप समूह दक्षिण चीन सागर में स्थित है। हाल ही में चीन और वियतनाम के बीच के बीच यह द्वीप विवाद का कारण था। अगला क्वेश्चन है 90 नंबर कि निम्न में कौन सा देश स्थलरुद्ध है? तो 90 का इज द राइट आंसर यानी कि इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो फ्रेंड्स याद रखिएगा कि लाओस, ठीक है, मंगोलिया, भूटान और भूटान क्या स्थलरुद्ध देश है। अगला क्वेश्चन है 91 नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सा महाद्वीप गोंडवान गोंडवाना लैंड का भाग नहीं था? तो 91 का A is the right answer यानी कि एशिया। तो स्थानीय खंड पंजियों के उत्तरी भाग को लारेशिया तथा दक्षिण भाग को गोंडवान कहा जाता है। लारेशिया में उत्तरी अमेरिकी अमेरिका, एशिया, यूरोप, ग्रीनलैंड शामिल थे, जबकि गोंडवाना लैंड में दक्षिण दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, भारतीय प्रायद्वीप, मेडागास्कर, अंटार्कटिका आदि शामिल थे। 92 नंबर क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स, क्या कि पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो 92 का ए इज द राइट आंसर यानी कि सौर विकिरण। तो पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का स्रोत सौर विकिरण विकिरण है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 93 नंबर क्वेश्चन है आपका कि असम कितने राज्यों एवं कितने देशों के साथ सीमा साझा करता है? तो 93 का C is the right answer, सात राज्य एवं दो देश के साथ। तो असम सात राज्य कौन कौन है? पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय एवं दो देश है भूटान, बांग्लादेश के साथ सीमा साझा करता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा 94 नंबर क्वेश्चन है आपका कि पोलावरम बहुउद्देशीय योजना किस नदी पर स्थित है? तो चौरानवे का C is the right answer की गोदावरी। तो पोलावरम बहुउद्देशीय योजना आंध्र प्रदेश में गोदावरी नदी पर स्थित है। इस परियोजना को इंदिरा सागर बांध परियोजना भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है 95 नंबर कि विश्व में चांदी का सबसे बड़ा भंडार किस देश में है? तो पंचानवे का B is the right answer यानी कि पेरू में। तो विश्व में चांदी का सबसे बड़ा भंडार दक्षिण अमेरिका देश पेरू में है। विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? तो मैक्सिको है। 96 नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से दक्षिण भारत स्थित एकमात्र महाजनपद कौन सा था? तो छियानवे का B is the right answer हो जाएगा यानी कि अश्मक। तो अस्मक जनपद दक्षिण भारत में गोदावरी नदी के तट पर स्थित था और वह दक्षिण भारत में एकमात्र महाजनपद था। अगला क्वेश्चन है 97 नंबर की निम्न में से किसके राज दरबार में मेगास्थनीज ने एक राजदूत के रूप में सेवा की थी? तो संतानवे का A is the right answer यानी कि चंद्रगुप्त मौर्य। तो फ्रेंड्स मेगास्थनीज यूनान का एक राजदूत था जो चंद्रगुप्त के दरबार में आया था। अगला क्वेश्चन है 98 नंबर कि किताब उल यामिनी किसकी रचना है? तो अंठानवे का C is the right answer यानी कि उत्तवी। तो किताब उल यामिनी नामक ग्रंथ के रचयिता उत्तवी हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा 99 नंबर कि ऋग्वेद के दसवें मंडल में निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत विवाह समारोहों पर प्रकाश डालता है? तो फ्रेंड्स निन्यानवे का A is the right answer हो जाएगा यानी कि सूर्य सूक्त। तो ऋग्वेद के दसवें मंडल में वर्णित सूर्य सूक्त विवाह समारोहों पर प्रकाश डालता है। इस सूक्त में सूर्य की पुत्री सूर्या तथा सोम के विवाह का वर्णन है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा हंड्रेड नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका कि विजयनगर राज्य की स्थापना हरिहर एवं बुक्का द्वारा कब की गई थी? तो हंड्रेड का D is the right answer यानी कि तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में। तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में दक्षिण भारत में हरिहर एवं बुक्का द्वारा तुंगभद्र भद्रा नदी के उत्तरी तट पर स्थित अनेगुंडी दुर्ग के प्रमुख की गई थी। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे 101 नंबर से आपका मैथ्स का क्वेश्चन है, तो इसको आप बनाइएगा और आपके वीडियो पीडीएफ फॉर्म में आपको वीडियो क्लास में मिल जाएगा इसका आंसर। ठीक है, 102 नंबर क्वेश्चन देखिए, 103 नंबर क्वेश्चन, 104 नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एक सौ पाँच, एक सौ छः, सात, आठ, नौ और फ्रेंड्स आपका ये दस नंबर क्वेश्चन, ठीक है। अब देखिए एक सौ ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि रंगपुर रंगपुर विद्रोह कहाँ हुआ था? तो फ्रेंड्स 111 का right answer option number A यानी कि बंगाल में। तो रंगपुर विद्रोह जमींदारों के खिलाफ किसान विद्रोह था जो बंगाल में हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिएगा, 112 नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन जस्टिस आंदोलन से जुड़े हुए थे? तो 112 का इज द राइट आंसर यानी कि इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो फ्रेंड देखिएगा कि कि जस्टिस आंदोलन एक जातीय आंदोलन था। इसकी शुरुआत मद्रास में 1915-16 के आसपास मंझौली जातियों की ओर से की गई की गई। सी एन मुदी मुदलियार, टी एम नायर और त्यागराज चेट्टी ने की थी, ठीक है। याद रखिएगा सी एन मुदलियार, त्यागराज चेट्टी और टी एस टी एम नायर ने की थी। अगला क्वेश्चन देखिएगा 113 नंबर है क्या वर्ष 1937 में संपन्न प्रांतीय चुनाव में निम्नलिखित में से किस प्रांत में कांग्रेस की सरकार नहीं बनी थी? तो 113 का friends is the right answer यानी कि इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो 1937 के चुनाव में कांग्रेस ने पांच प्रांत मद्रास, संयुक्त प्रांत, मध्य प्रांत, बिहार, उड़ीसा में पूर्ण बहुमत प्राप्त किया। पंजाब में मुस्लिम लीग तथा यूनियनिस्ट पार्टी ने संयुक्त सरकार बनाई। बंगाल में कृषक प्रजा पार्टी तथा मुस्लिम लीग ने संयुक्त सरकार बनाई थी। अगला क्वेश्चन 114 नंबर की किसने निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपा प्रतिपादन किया? तो 114 का इज द राइट आंसर यानी कि इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन अरविंद घोष ने किया। इसके अनुसार जब तक अंग्रेज भारत छोड़कर चले नहीं जाते उनके खिलाफ विरोध प्रदर्शन करते रहना चाहिए। अगला क्वेश्चन है आपका 115 नंबर कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान कहाँ समानांतर सरकार की स्थापना नहीं हुई? तो 115 का C is the right answer कि गोरखपुर में। तो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान तामलुक तामलुक यानी कि मिदनापुर बंगाल, सतारा महाराष्ट्र, बलिया उत्तर प्रदेश में समानांतर सरकारों की स्थापना की गई। अगला क्वेश्चन है आपका 116 नंबर कि पॉलीगारों का विद्रोह कहाँ हुआ था? तो 116 का A is the right answer यानी कि तमिलनाडु में। तो पॉलीगारों का विद्रोह तमिलनाडु क्षेत्र में नई भूमि कर व्यवस्था के विरोध में हुआ। यह 1801 से 1856 तक चलता रहा।
अगला क्वेश्चन देखिए 117 नंबर है कि कांग्रेस के जिस अधिवेशन में पहली बार राष्ट्रगान गाया गया उसके अध्यक्ष कौन थे? तो 117 का B is the right answer की विशन नारायण धर। तो फ्रेंड्स देखिएगा कि 1911 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन कोलकाता में हुआ, जिसकी अध्यक्षता विशन नारायण धर ने की। इसी अधिवेशन में पहली बार राष्ट्रगान जनगणमन गाया गया। अगला क्वेश्चन है 118 नंबर की लंदन में कर्जन वाइली की हत्या का संबंध है। तो 118 का इज द राइट आंसर की मदन लाल ढींगरा। तो 1909 को लंदन में क्रांतिकारी मदन लाल ढींगरा ने कर्जन वाइली भारत सचिव मार्ले के सलाहकार की हत्या कर दी गई थी। अगला क्वेश्चन देखिए 119 नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन भारत छोड़ो आंदोलन की विशेषता नहीं थी? तो 119 का इज द राइट आंसर इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो भारत छोड़ो आंदोलन के निम्न सभी विशेषताएं थी: हिंसात्मक कार्यवाही, हिंसात्मक कार्यवाहियाँ, समानांतर सरकारें, स्वतः स्फूर्त स्वतः स्फूर्त विद्रोह और भूमिगत कार्यवाहियाँ। ठीक है, तो राइट आंसर एक से अधिक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन 120 नंबर कि तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लेने वाले व्यक्ति थे। तो 120 का इज द राइट आंसर कि इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो भीमराव अंबेडकर तथा तेज बहादुर तेज बहादुर सप्रू ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया। अंबेडकर ने अपने दल इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी तथा सप्रू ने लिबरल पार्टी की प्रतिनिधित्व किया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा 121 नंबर क्वेश्चन है कि चतुर्थ बौद्ध संगीति कनिष्क के शासनकाल में प्रथम शताब्दी में कश्मीर के कुंडलवन में आयोजित की गई थी, इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो 121 का B is the right answer यानी कि वसुमित्र ने। तो चतुर्थ बौद्ध संगीति कनिष्क के शासनकाल में प्रथम शताब्दी में कश्मीर के कुंडलवन में आयोजित की गई थी, इसकी अध्यक्षता वसुमित्र ने की थी। अगला क्वेश्चन देखिए 122 नंबर कि भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने केंद्रीय विधानसभा में बम फेंका था, तो कब फेंका था? तो 122 का A is the right answer कि 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को। तो भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को केंद्रीय विधानसभा में बम फेंका था। अगला क्वेश्चन है 123 नंबर कि किस गवर्नर जनरल ने अफगानिस्तान के प्रति फॉरवर्ड नीति का अनु, अनुसरण किया था? तो 123 का A is the right answer की लॉर्ड लिटन। तो अफगानिस्तान के प्रति फॉरवर्ड नीति का अनुसरण लॉर्ड लिटन अठारह सौ छिहत्तर से अस्सी ने में किया था। ठीक है, मतलब उसने किया था कब? तो अठारह सौ छिहत्तर से अस्सी के बीच में किया था। अगला क्वेश्चन 124 नंबर कि दी इंडियन नेशन समाचार पत्र की स्थापना निम्न में से किसने की थी? तो 124 का C is the right answer कि महाराजा कामेश्वर सिंह ने। तो वर्ष 1931 में दरभंगा के महाराजा कामेश्वर सिंह ने द इंडियन नेशन नामक समाचार पत्र का प्रकाशन प्रारंभ किया। इसका प्रकाशन पटना से होता था।
अगला क्वेश्चन 125 नंबर की काकोरी कांड को निम्नलिखित में से किस संगठन के क्रांतिकारियों ने अंजाम दिया था? तो 125 का B is the right answer यानी कि हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन। तो काकोरी कांड को हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के क्रांतिकारियों ने अंजाम दिया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए 126 नंबर क्वेश्चन है कि किस वायस वायसराय के कार्यकाल के दौरान श्वेत विद्रोह हुआ था? तो 126 का B is the right answer कि लॉर्ड रिपन। तो लॉर्ड रिपन 1880 से चौरासी के समय प्रस्तुत एल्बर्ट बिल में भारतीय न्यायाधीशों को यूरोपीय मुकदमे को सुनने का अधिकार दिया गया। भारत में रहने वाले अंग्रेजों ने इसका विरोध किया, इसे ही श्वेत विद्रोह कहा गया है। अगला क्वेश्चन 127 नंबर की द्वैत शासन प्रणाली का जन्मदाता निम्न में से कौन था? तो 127 का D is the right answer यानी कि लियोनल कार्टिश। तो लियोनल कार्टिश का को द्वैत शासन प्रणाली का जन्मदाता माना जाता है। अगला क्वेश्चन 128 नंबर की चौरी चौरा कांड कब हुआ? तो 128 का B is the right answer कि 5 फरवरी 1922 को। तो चौरी चौरा कांड 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर में हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिएगा 129 नंबर कि किसके द्वारा वर्ष 1915 में काबुल में एक अंतरिम भारतीय सरकार का गठन किया गया था? तो 129 का is the right answer कि इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो फ्रेंड्स देखिएगा कि कि वर्ष 1915 में राजा महेंद्र प्रताप और मोहम्मद बरकतुल्ला मोहम्मद बरकतुल्ला और राजा महेंद्र प्रताप ने अफगानिस्तान में में काबुल में एक अंतरिम भारतीय सरकार का गठन किया था। अगला क्वेश्चन देखिएगा 130 नंबर कि किसने क्षेत्रीय भाषा में शिक्षा और भाषीय राज्य को स्वराज की मांग से जोर दिया? तो 130 का A is the right answer कि बाल गंगाधर तिलक ने। तो बाल गंगाधर तिलक ने क्षेत्रीय भाषा में शिक्षा और भाषाई राज्यों की मांग के स्वराज की मांग से जोर दिया था। 131 नंबर क्वेश्चन फ्रेंड्स आपका कि मद्रास प्रेसिडेंसी में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व किया था, किसने किया था? तो 131 का B is the right answer हो जाएगा इनकी चिदम्बरम पिल्लई ने। तो मद्रास प्रेसिडेंसी में स्वदेशी आंदोलन व बहिष्कार आंदोलन का नेतृत्व चिदम्बरम पिल्लई ने किया था। अगला क्वेश्चन 132 नंबर की अशोक के अभिलेखों की भाषा क्या है? तो 132 का B is the right answer यानी कि प्राकृत। तो अशोक के सभी अभिलेखों की भाषा प्राकृत है। इन अभिलेखों को ब्राह्मी, आर्मेइक, खरोष्टी एवं यूनानी लिपियों में लिखा गया है। भारत से बाहर प्राप्त कुछ शिलालेखों की लिपियां ही खरोष्टी, अरमाइक एवं यूनानी हैं।
अगला क्वेश्चन देखिएगा 133 नंबर कि किस वंश के शासकों ने सर्वप्रथम शीशे के सिक्के जारी किए? तो 133 का C is the right answer के सातवाहनों ने। तो सातवाहनों शासकों ने सबसे पहले शीशे के सिक्के जारी किए। इसके अतिरिक्त उन्होंने चांदी, तांबा, पोटीन आदि के सिक्के भी चलाए। उनमें सिक्के सिक्कों पर मछली, जहाज और शंख के चित्र मिलते हैं। अगला क्वेश्चन 134 नंबर कि भारत में सामंतवाद का उदय किस काल में हुआ? तो 134 का C is the right answer की गुप्त काल के अंत समय से। तो गुप्त काल में भूमिदान की प्रवृत्ति पाँचवीं सदी से शुरू हुई, जो छठी सदी में पूर्णतः को समाप्त हो गई। अब सामंत बिना राजा की अनुमति के ही भूमिदान करने लगे। डॉक्टर आर एस शर्मा ने इसे सामंतवाद के उदय का प्रमुख कारण माना। इस प्रकार गुप्त काल के अंतिम समय में सामंतवाद का उदय हुआ। अगला क्वेश्चन है आपका 135 नंबर की अमरी खुसरो ने फारसी में जौहर का प्रथम विवरण लिखा है, यह विवरण किस राजा के राज्य से संबंधित था? तो 135 का C is the right answer की हमीर देव। तो हमीर देव रथाम रथांथमौर के शासक थे। उन्होंने मंगोल अमीरों को शरण दी थी। इस बात से नाराज अलाउद्दीन खिलजी ने किले की घेरेबंदी की। अमीर खुसरो इस अभियान में अलाउद्दीन के साथ था। यह घटना 1301 ईस्वी की है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 136 नंबर की द्वितीय जैन संगीति कब आयोजित की गई थी? तो 136 का D is the right answer यानी कि 512 ईस्वी में। तो द्वितीय जैन संगीति 512 ईस्वी में बल बल्लभी गुजरात में आयोजित की गई। इसकी अध्यक्षता देवद्री क्षमाश्रमण ने की थी। इस बौद्ध संगीति के दौरान जैन धर्म ग्रंथों का अंतिम संकलन पढ़कर उन्हें लिपिबद्ध किया गया। अगला क्वेश्चन देखिएगा 137 नंबर है कि किसे आदि विद्रोही कहा गया? तो 137 का C is the right answer के तिलक मांझी को, तिलका मांझी को। तो तिलका मांझी को आदि विद्रोही कहा गया। उन्होंने सत्रह सौ चौरासी में राजमहल क्षेत्र में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया था। अगला क्वेश्चन है आपका 138 नंबर कि खेरा का युद्ध कब हुआ? तो 138 का A is the right answer कि 1707 ईस्वी में। तो खेरा का युद्ध संभा जी के पुत्र शाहू एवं राजा राम की विधवा पत्नी ताराबाई के बीच 1707 ईस्वी में हुआ था। इस विद्रोह में शाहू की जीत हुई थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 139 नंबर क्वेश्चन कि बिहार प्रादेशिक सम्मेलन का दूसरा अधिवेशन कहाँ आयोजित किया गया था? तो एक सौ उनचालीस का बी is right answer की भागलपुर में। तो बिहार प्रादेशिक सम्मेलन का दूसरा अधिवेशन 9 से 10 अप्रैल 1910 को भागलपुर में सच्चिदानंद सिन्हा की अध्यक्षता में संपन्न हुआ था। इस सम्मेलन में बिहार को पृथक राज्य का दर्जा देने की मांग की गई थी। अगला क्वेश्चन 140 नंबर कि वर्ष 1904 में हिंदुस्तान रिव्यू में प्रकाशित the partition of the lower provinces and alternative proposal लेख किसने द्वारा लिखा गया? किसके द्वारा लिखा गया? तो 140 का C is the right answer यानी कि सच्चिदानंद सिन्हा के द्वारा। तो वर्ष 1904 में हिंदुस्तान रिव्यू में प्रकाशित the partition of the lower provinces and alternative proposal लेख सच्चिदानंद सिन्हा के द्वारा लिखा गया था। महेश नारायण ने इसी शीर्षक का दूसरा लेख 1905 में प्रकाशित किया था। अगला क्वेश्चन देखिएगा 141 नंबर क्वेश्चन है कि पटना लॉ वीकली के संपादक थे। तो 141 का A is the right answer यानी कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो पटना लॉ वीकली के संपादक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। अगला क्वेश्चन 142 नंबर कि वर्ष 1915 में मुस्लिम लीग के बम्बई अधिवे-, अधिवेशन की अध्यक्षता किसने, किसके द्वारा की गई थी? तो 142 का D is the right answer यानी कि मौलाना मजहरुल हक के द्वारा। ठीक है, तो वर्ष 1915 में मुस्लिम लीग ने बम्बई अधिवेशन की अध्यक्षता मौलाना मजहरुल हक के हक के द्वारा की गई थी। अगला क्वेश्चन है 143 नंबर कि मक्का के उत्पादन में बिहार का, का शीर्ष जिला कौन है? तो 143 का B is the right answer की पूर्णिया। तो मक्का के उत्पादन में बिहार के तीन शीर्ष जिले कटिहार, पूर्णिया और अररिया है। मक्का की उत्पादकता की दृष्टि से पूर्णिया जिले का शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है। अगला क्वेश्चन 144 नंबर कि बिहार के कुल भौगोलिक क्षेत्र का लगभग कितना प्रतिशत हिस्सा परती भूमि के अंतर्गत है? तो 144 का A is the right answer की 11.1%। तो बिहार के कुल भौगोलिक क्षेत्र का लगभग 11.1% हिस्सा परती भूमि के अंतर्गत है। अगला क्वेश्चन है आपका 145 नंबर कि बिहार में वर्ष 2017-18 में सकल शस्य क्षेत्र जीसीए था। तो 145 का A is the right answer यानी कि पचहत्तर दशमलव दो पाँच लाख हेक्टेयर। तो बिहार में वर्ष 2017-18 में सकल राज्य क्षेत्र जो पचहत्तर दशमलव दो पाँच लाख हेक्टेयर था। अगला क्वेश्चन 140 नंबर कि भारतीय जनगणना 2011 के अनुसार बिहार का न्यूनतम पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो 146 का B is the right answer यानी कि पूर्णिया। तो भारतीय जनगणना 2011 के अनुसार बिहार का न्यूनतम पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन है? तो पूर्णिया है।
फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एक सौ सैंतालीस नंबर। तो फ्रेंड्स एक सौ सैंतालीस नंबर क्वेश्चन देखने से पहले प्लीज़ फ्रेंड्स अगर आप अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए होंगे तो प्लीज़ फ्रेंड्स आप इसे लाइक ज़रूर कीजिए और आप अपने यूट्यूब चैनल pcsmaker पे आप नए होंगे ना तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि मैं आप लोग के लिए डेली एक प्रैक्टिस टेस्ट लाऊंगा। अगर आप टेलीग्राम से नहीं जुड़े होंगे तो प्लीज़ आप टेलीग्राम से भी जुड़ जाइएगा और जो भी फ्रेंड्स इस वीडियो को जो भी आपका स्टडी ग्रुप जो भी है उसमें आप ज़रूर शेयर कीजिएगा प्लीज़। और हाँ प्लीज़ आप इसे लाइक और कमेंट ज़रूर करके बताइए कि आपका स्कोर क्या हुआ फ्रेंड्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, एक सौ अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है आपका कि दक्षिण अफ्रीका को शामिल करने के बाद पहला ब्रिक्स शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो 148 का B is the right answer यानी कि सान्या में। तो दक्षिण अफ्रीका को शामिल करने के बाद पहला ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 14 अप्रैल 2010 को सान्या यानी कि चीन में आयोजित किया गया, जिसमें अब पांच देश सदस्य है, जिसमें ब्रिक्स निर्यात ब्राज़ील हो गया, रूस, इंडिया, चाइना एवं साउथ अफ्रीका, ये पांच देश शामिल हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा एक सौ उनचास नंबर कि पर्यावरण में कौन शामिल नहीं है? तो एक सौ उनचास का E is the right answer यानी कि इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? तो देखिएगा कि भूमि, पौधे, हवा, पशु, ये सभी पर्यावरण में शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि भारत में निम्नलिखित में से किस उत्पाद की शुरुआत पुर्तगालियों द्वारा नहीं की गई थी? तो 150 का B is the right answer यानी कि पान। तो पान का जो शुरुआत है वो पुर्तगालियों के द्वारा नहीं की गई थी। तो ठीक है फ्रेंड्स, तो आपका आज आपका यहाँ पे जो 150 क्वेश्चन है वो यहाँ पे कंप्लीट होता है। और फ्रेंड्स आपका क्या स्कोर हुआ तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स कि आपका स्कोर क्या हुआ फ्रेंड्स। और एक और बात, अगर आपके फ्रेंड्स अगर आपके वीडियो पे अगर आपका ऐड आता है तो प्लीज़ आप उस ऐड को 10 सेकंड 15 सेकंड के लिए ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स, क्यों? क्योंकि आप थोड़ा सा आप हेल्प कर सकते हो उस ऐड देख के, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं कल फिर एक नए टेस्ट के साथ। बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।